Hello students, welcome. Today we are going to study about importance of universal law of gravitation. As we have already discussed, studied about the importance, है ना, हमने कुछ importance तो पहले भी पढ़े थे, ठीक है। आज हम थोड़ा और डिटेल में पढ़ रहे हैं importance of a universal law of gravitation, ठीक है। तो फर्स्ट is, पहला इंपॉर्टेंस क्या है कि means universal law of gravitation से क्या-क्या होता है, क्या-क्या उसके इंपॉर्टेंस हैं, ठीक है। तो पहला है binding of objects, binding of objects on the surface of earth, ठीक है। अर्थ की सरफेस पर जितने भी ऑब्जेक्ट्स हैं, कार है ना, ट्रीज, घर, हमारी टेबल, हम लोग आपस में, ये सारे लोग, ये सारी चीजें on the surface of earth चिपके रहते हैं, बाइंडिंग रहती है हमारे दोनों के बीच, हम लोग हट उड़ते नहीं है हवा में। It is just because binding of object on the surface of earth is due to the universal law of gravitation. मतलब हर चीज अपनी जगह पर स्थिर रहती है अर्थ के सरफेस के ऊपर, ठीक है। दूसरा point, second is rainfall and snowfall, ठीक है। पानी गिरता है, बारिश होती है, स्नोफॉल होती है, it is just because of universal law of gravitation. Third point, holding, ठीक है, holding the atmosphere, atmosphere around the earth, around the earth, earth के चारों तरफ जो एटमॉस्फेयर है वो अर्थ के चारों तरफ कवर करा हुआ है और रुका हुआ है, बाइंडिंग है उन दोनों के बीच में, अर्थ में और एटमॉस्फेयर के बीच में। It is just because of universal law of gravitation की वजह से वो रुका हुआ है। हवा अर्थ के चारों तरफ ही है, उड़ के दूसरे स्पेस में नहीं चली जाती है। मतलब समझ रहे हैं आप कि अर्थ है और ये एटमॉस्फेयर है, ये एटमॉस्फेयर अंदर की तरफ ही तो खिंच रहा है, किसकी वजह से? यूनिवर्सल लॉ ऑफ ग्रेविटेशन की वजह से अर्थ एटमॉस्फेयर को अपने चारों तरफ होल्ड करके रखती है, पकड़ के रखती है। होल्डिंग का मतलब होता है पकड़ना, ठीक है, पकड़ के रखती है। फोर्थ पॉइंट, ठीक है, flow of water in river. Rivers के अंदर जो फ्लो ऑफ वाटर होता है, it is just because of universal law of gravitation. Point number five, satellites revolving around the planets is just because of universal law of gravitation. सारी सैटेलाइट, जितनी भी सैटेलाइट्स होते हैं वो किसी भी प्लेनेट के चारों तरफ यूनिवर्सल लॉ ऑफ ग्रेविटेशन की वजह से होल्ड करते हैं, उसके चारों तरफ घूमते रहते हैं, दूसरी जगह नहीं चले जाते। ठीक है, all planets revolving revolves around the sun. ठीक है, जैसे satellite revolves around the planet, same as all planets revolve around the sun, it is due to the universal law of gravitation. And the seventh point is tides formed, ठीक है, by rising and falling water in the ocean. मतलब जो ओशियन का सरफेस वाटर है वो एक बार ऊपर उठता है और एक बार नीचे गिरता है, मतलब rising and falling of water is called tide. ठीक है, in the ocean it is just because of universal law of gravitation. मतलब पानी का ऊपर उठना और नीचे गिरना, टाइड्स की फॉर्मेशन है, वो भी यूनिवर्सल लॉ ऑफ ग्रेविटेशन की वजह से है। So these are the importance of universal law of gravitation, है ना। क्लियर दिख रहा है आपको? Okay, so learn these points. Okay, it may be asked in the exams or anywhere. Okay, now the next is most important thing today we are going to study, that is gravitation, gravitational force between light, हल्के object, light objects and heavy objects. ठीक है, देखो हमने कल पढ़ लिया था ग्रेविटेशनल फोर्स, और ग्रेविटेशनल फोर्स में हमने पढ़ा था F is equal to G M one M two upon R square, and it is applicable for all the objects in the universe. ठीक है, अब अगर अब हम पढ़ रहे हैं कि लाइट ऑब्जेक्ट्स होंगे तो कितना ग्रेविटेशनल फोर्स होगा, हैवी ऑब्जेक्ट्स होंगे तो कितना ग्रेविटेशनल फोर्स होगा, ये पढ़ रहे हैं। ठीक है, तो gravitational force between light objects and heavy objects. ठीक है, तो फॉर्मूला तो हमें पता है। नाउ द फर्स्ट कंडीशन, पहली कंडीशन कि जब व्हेन द टू बॉडीज, है ना, इट, क्योंकि हमने पढ़ लिया है कि ये जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है, ग्रेविटेशनल फोर्स है, वो हर किसी भी दो ऑब्जेक्ट के बीच में लगता है। अगर वो दोनों ऑब्जेक्ट, है ना, when the two bodies, two bodies of 1 kg each, मतलब कैसी हैं, and the distance, the distance between them is 1 metre. मतलब छोटी हैं, देखो दो ऑब्जेक्ट हैं बहुत छोटे छोटे हैं, वन के जी वन के जी के हैं, ठीक है, ये भी वन के जी का है और इन दोनों के बीच में डिस्टेंस कितना है, 1 मीटर। समझ गए? तो ऑब्जेक्ट भी छोटे हैं और डिस्टेंस भी कम है, तो ग्रेविटेशनल फोर्स कितना होगा, तो F is equal to G M one M two upon R square. ठीक है, कैलकुलेट कर रहे हैं। जी की वैल्यू हमें पता है, जी पॉइंट जी लर्न करना है, कल पढ़ी थी हमने, six point six seven ten to की पावर माइनस इलेवन इंटू पहला ऑब्जेक्ट है वन के जी का, दूसरा ऑब्जेक्ट है वन के जी का, और उन दोनों के बीच में डिस्टेंस भी है 1 मीटर, तो स्क्वायर होता है तो 1 मीटर दो बार लिखना है। ठीक है, सॉल्व करेंगे तो वन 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 सब वन है, तो एफ इज इक्वल टू हो जाएगा six point six seven ten to की पावर माइनस इलेवन और यूनिट हो जाएगी न्यूटन। इतना फोर्स लग रहा होगा किन दो ऑब्जेक्ट के बीच में, जो दो ऑब्जेक्ट एक एक किलो के दो ऑब्जेक्ट हैं और दोनों के बीच में डिस्टेंस है 1 मीटर। तो समझ गए आप, लाइटर ऑब्जेक्ट्स है ना, वन वन के जी के दो ऑब्जेक्ट हैं। ठीक है, तो लेट सपोज कि आपने वन के जी का ऑब्जेक्ट ये रख लिया और 1 मीटर दूर वन के जी का ऑब्जेक्ट दूसरा रख लिया। ठीक है, तो उन दोनों के बीच में कितना फोर्स लग रहा होगा, इतना, and that is what very small force. आप सोचो ना, माइनस इलेवन, ठीक है, तो कितना स्मॉल हुआ, इतना स्मॉल है कि वो एक दूसरे की तरफ अट्रैक्ट होते हुए नहीं दिखते हैं। लेकिन हम ये नहीं कह सकते कि फोर्स बिल्कुल नहीं लग रहा है, लग रहा है, इतना लग रहा है, लेकिन इतना कम है कि they are not attracting each other. ठीक है, तो क्या लाइन हुई, due to due to very small force of attraction, due to very small force of attraction, ठीक है, टू लाइट ऑब्जेक्ट्स, दो हल्के ऑब्जेक्ट्स, टू लाइट ऑब्जेक्ट्स, ठीक है, do not move, do not move towards each other. समझ गए आप? तो हमने कहा था कि टेबल आपको अट्रैक्ट कर रही है, आप टेबल को कर रहे हैं, टेबल चेयर को कर रही है, चेयर बुक को कर रही है। तो ये सब ऑब्जेक्ट इतने छोटे हैं कि इनके बीच में इतना बिल्कुल माइन्यूट फोर्स लग रहा है जिसकी वजह से ये एक दूसरे की तरफ अट्रैक्ट होते नहीं है, नहीं दिखाई देते हैं। Do not move towards each other. ठीक है, लेकिन अट्रैक्शन तो है, जीरो नहीं है। देखो जीरो नहीं है ये वैल्यू, आप ये नहीं कह सकते कि सर फोर्स नहीं है, फोर्स तो है लेकिन वेरी स्मॉल। ठीक है, समझ गए ना।
अनदर कंडीशन कि अगर ये दो ऑब्जेक्ट बड़े हैं, ठीक है, तो second, second when a body of mass 1 KG, एक ऑब्जेक्ट है 1 KG is held on the surface of earth, समझ गए? तो दूसरा ऑब्जेक्ट है अर्थ, तो एक ऑब्जेक्ट है 1 केजी का that is held on the surface of earth, तो एक ऑब्जेक्ट हो गई अर्थ और अर्थ के ऊपर एक दूसरा ऑब्जेक्ट, ठीक है, जैसे हम लोग हैं, हम भी हो सकते हैं, कोई घर हो सकता है, कोई कार हो सकती है, कोई पेड़ हो सकता है, ठीक है। तो हम बहुत छोटा सा ऑब्जेक्ट मान ले रहे हैं, एक ऑब्जेक्ट है 1 केजी का, दूसरा ऑब्जेक्ट है अर्थ, ठीक है। तो उन दोनों का मास क्या होगा, देखो ऑब्जेक्ट का मास है ऑब्जेक्ट ऑफ 1 केजी, अर्थ का मास कितना है, अर्थ का मास है सिक्स इंटू टेन टू की पावर ट्वेंटी फोर के जी, ठीक है। तो एक ऑब्जेक्ट है अर्थ, एक ऑब्जेक्ट है 1 केजी का, ठीक। और इन दोनों के बीच में डिस्टेंस कितना हुआ, इसके सेंटर से और इसके सेंटर से, तो सेंटर टू सेंटर मिलाएँगे तो ये डिस्टेंस कितना हुआ, रेडियस ऑफ the अर्थ, ठीक है। तो डिस्टेंस या इसको बोलो रेडियस ऑफ अर्थ, कब, जब एक ऑब्जेक्ट अर्थ है, दूसरा ऑब्जेक्ट कोई अर्थ की सरफेस पर है, उस केस में उन दोनों के बीच में डिस्टेंस रेडियस ऑफ अर्थ मानी जाएगी, और रेडियस ऑफ अर्थ होती है 6400 किलोमीटर, ठीक है। तो मीटर में कन्वर्ट करना है हमें, तो हो जाएगा 6400, और मीटर में करेंगे तो 1 2 3 मीटर, ठीक है। फिर इसको क्या लिख लेंगे, 6.4, 1 2 3 4 5 6, टेन टू की पावर 6 मीटर, इतना ये रेडियस हो गई अर्थ की, ठीक है, समझ गए, है ना। तो अब सारी वैल्यू रख दीजिए, देखिए एफ इज इक्वल टू कितना फोर्स लगेगा, अर्थ कितना फोर्स लगाएगी इस ऑब्जेक्ट के ऊपर, ठीक है। तो the force of attraction between these two object, एक है अर्थ, दूसरा है छोटा सा ऑब्जेक्ट, ठीक। G M one M two upon R square, ठीक है। जी की वैल्यू हो गई six point six seven ten to की पावर माइनस इलेवन इंटू मास एक का हो गया वन के जी, दूसरे का हो गया कितना, ये रहा सिक्स इंटू टेन टू की पावर ट्वेंटी फोर Upon radius R, R है ना, तो आर कितना है, ये है ना, तो टू टाइम्स लिखा जाएगा, आर का स्क्वायर है ना, तो एक बार लिखेंगे सिक्स पॉइंट टेन टू की पावर सिक्स, दूसरी बार लिखेंगे सिक्स पॉइंट टेन टू की पावर सिक्स। और मैं बताऊं, जब ये क्वेश्चन करते हैं तो बहुत सारे बच्चे क्या गलती कर देते हैं, एक ही बार लिखते हैं नीचे, गलती हो जाती है फिर, ठीक है। आर स्क्वायर है ना, तो आप you have to put two times, आपको दो बार लिखना है, ठीक है। चलो इसको सॉल्व करेंगे। तो अब आपके पास देखिए सिक्स पॉइंट सिक्स सेवन, ठीक है, इंटू सिक्स, और ये जो पावर्स है मैं अलग कर लेता हूँ, टेन टू की पावर माइनस इलेवन और टेन टू की पावर ट्वेंटी फोर, ठीक है, six point four into six point four into ten to की पावर सिक्स और टेन टू की पावर सिक्स। बात समझे, मैंने क्या करा है, ये वाली पावर, ये वाली पावर, ये पावर और ये पावर अलग अलग लिख ली है, ये आ गई, ठीक है, और ये नंबर अलग कर लिए हैं। सॉल्व करेंगे, देखो ट्वेंटी फोर में से इलेवन गया तो कितना बचा, थर्टीन, ठीक है, और सिक्स और सिक्स कितना होता है, ट्वेल्व, ऊपर जाएगा तो ये भी माइनस हो जाएगा, थर्टीन में से ट्वेल्व गए तो वन, एक ही बचा, टेन बचे, मतलब टेन की पावर वन बचा मतलब टेन बचे, ठीक है। और इसको सॉल्व करेंगे तो आपके पास वैल्यू आ जाएगी nine point eight newton, force is equal to आ जाएगा नाइन पॉइंट एट न्यूटन, मतलब अर्थ नाइन पॉइंट एट न्यूटन फोर्स से उस ऑब्जेक्ट को खींच रहा है अपनी तरफ। इसीलिए कोई भी ऑब्जेक्ट ऊपर उठाया, उड़ाया जाता है, फेंका जाता है, तो थोड़ी देर बाद वो वापस नीचे गिरता है अर्थ की सरफेस पर with the force of nine point eight newton. इसी को बोलते हैं अर्थ की ग्रेविटी, ठीक है। ग्रेविटी ऑफ अर्थ भी कितना है, नाइन पॉइंट एट न्यूटन, जिस फोर्स से अर्थ उसको खींच रहा है, ठीक है, समझ गए। तो क्या बात समझ में आई? ये जो फोर्स है, ये फोर्स तो अच्छा खासा है ना, दिख रहा है नाइन पॉइंट एट न्यूटन है, इसमें तो कोई पावर माइनस में है नहीं, ठीक है। तो क्या लिखा है, दस। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि earth exerts a gravitational force, ठीक है, कितना, nine point eight newton on a body, ठीक है, ऑफ मास वन केजी, ठीक है। This force is much larger, ज्यादा है, है ना, मच लार्जर है, ठीक है, क्योंकि इससे पहले वाली कंडीशन तो पड़ी थी बहुत कम था, वो तो माइनस में पावर्स जा रही थी तो, तो बहुत लेस था, इसलिए कोई ऑब्जेक्ट वो हमारा अट्रैक्ट नहीं हो रहा था, लेकिन ये तो लार्जर फोर्स है इसलिए इट अट्रैक्ट्स, ठीक है। The due to this force, due to this force, larger force, ठीक है, a body dropped from height, ठीक है, ठीक है, drop from height falls towards earth, earth के ऊपर गिरती है, ठीक है, due to how much force, 9.8 newton, ठीक। थर्ड कंडीशन, तीसरी कंडीशन ले रहे हैं अब हम, थर्ड क्या, when two objects are heavy, जब दोनों ही ऑब्जेक्ट्स हैवी हैं, कौन कौन, लेट सपोज एक है अर्थ, एक है मून और एक है अर्थ, ठीक है। इसमें क्या था, एक थी अर्थ और एक था स्टोन, ठीक है। और इससे पहले वाली कंडीशन में दोनों स्टोन थे वन वन के जी के। दूसरी कंडीशन में एक अर्थ है, एक स्टोन है। अब तीसरी कंडीशन में दोनों ही ऑब्जेक्ट बहुत बड़े हैं, ठीक है। चलो मास मून का, पहले ऑब्जेक्ट का मास कितना है, ठीक है, तो पहले ऑब्जेक्ट का मास हो गया seven point four ten to की पावर ट्वेंटी टू के जी, और अर्थ का मास कितना है अभी, मास ऑफ अर्थ, मून का मास तो ये हो गया, अर्थ का हो गया अभी हमने पढ़ा था सिक्स इंटू टेन टू की पावर ट्वेंटी फोर के जी, और इन दोनों के बीच का डिस्टेंस, मतलब ये अर्थ है और ये मून है, यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस है आर, ठीक है, वो आर है आपका थ्री पॉइंट एट फोर, तीन लाख चौरासी हजार किलोमीटर बोलते हैं, और इसको मीटर में लिखते हैं, ये याद करना पड़ेगा आपको, ठीक है। अब ये सारी वैल्यू जब आप रखोगे तो देखिए F is equal to G M one M two upon R square, आपने वैल्यू रख दी six point six seven ten to की पावर माइनस इलेवन, फिर वैल्यू रख दी seven point four ten to की पावर ट्वेंटी टू, फिर वैल्यू रख दी अर्थ की सिक्स इंटू टेन टू की पावर ट्वेंटी फोर अपॉन ये रेडियस, दो बार लिखना पड़ेगा सिक्स, ठीक है, है ना, फिर लिखना एक और बार, ठीक, इतना हो गया, ये सारी वैल्यू रख दी, समझ में आ रहा है ना। देखो G M one M two R R, दो बार ना, आर स्क्वायर है तो दो बार, ठीक है, G M one M two R R. अब सॉल्व करेंगे, ठीक। तो मैंने क्या बताया अभी, ये सबसे बेस्ट एग्जांपल है। आप नंबर देखिए, नंबर फिर सेवन पॉइंट फोर और इंटू सिक्स, ये नंबर एक तरफ कर लिए, ठीक है। और पावर कितनी हो गई, टेन टू की power minus eleven, ten to की power twenty two, ten to की पावर ट्वेंटी फोर, ठीक है। अब इसमें थ्री पॉइंट एट फोर और थ्री पॉइंट एट फोर एक तरफ कर लिया। अब पावर टेन टू की पावर एट और टेन टू की पावर एट, ठीक है। पहले पावर सॉल्व कर लो, फिर इसको, ये तो मल्टीप्लीकेशन आप कर लेंगे, बस पावर और सॉल्व कर लीजिए, ठीक है, ओके। जब ये वाला मल्टीप्लीकेशन करना है, कितना करना है, six point six seven, seven point four और सिक्स, नीचे है three point eight four into three point eight four, और पावर को सॉल्व करेंगे अब। देखिए twenty two and twenty four कितना हो गया, फोर्टी सिक्स, फोर्टी सिक्स में से इलेवन गया, कितना बच गया, थर्टी फाइव, ठीक है। आठ और आठ, एट और एट सिक्सटीन, सिक्सटीन और माइनस कर दो, ठीक है। तो थर्टी फाइव में से सिक्सटीन माइनस करेंगे तो नाइनटीन, नाइनटीन मतलब सॉरी टेन टू की पावर नाइनटीन, और इसको सॉल्व करेंगे और ये तो आपको मिल जाएगा two point zero one into ten to की power twenty newton. Oh my God, ये तो बहुत बड़ा फोर्स है, इतना ज्यादा, समझ रहे हैं आप, है ना। अर्थ के और मून के बीच में कितना फोर्स है, ठीक है, समझ में आ गई बात। तो अब इस फोर्स का के बारे में क्या कह सकते हैं हम, it is very very large force, ठीक है, ठीक है, very very large force which is exerted by the earth on the moon, ठीक है। अर्थ लगा रही है मून के ऊपर, मतलब मून भी अर्थ के ऊपर लगा रहा है, मतलब सेम ही फोर्स होगा, दोनों तो दोनों एक दूसरे के ऊपर लगाएँगे ना, ठीक है, दोनों ऑब्जेक्ट एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे, ठीक है। तो चाहे लिख दीजिए earth on the moon and moon on earth as well, दोनों, ये दोनों एक दूसरे को, ठीक है। और due to this force it provide, इस फोर्स की वजह से it provide the necessary centripetal force, ठीक है। जैसे हमने कहा था कि आपको वो पत्थर, रस्सी में बंधा हुआ पत्थर घुमाने के लिए आपको कुछ फोर्स तो लगाना ही पड़ेगा, तो अर्थ मून को अपने चारों तरफ घुमाने के लिए जो सेंट्रीपिटल फोर्स लगा रहा है वो ये है, ठीक है। इसी फोर्स को बोल रहे हैं यहाँ पर centripetal force. So it provide the necessary centripetal force, ठीक है, for revolving ठीक है, the moon around the earth, समझ गए? ठीक है, the question में भी आस्क लाइक कि calculate the gravitational force between earth and moon, तो कर लेंगे, बिल्कुल इजीली कर लेंगे, यस why not. ठीक है, तो ऐसे ही आ जाए calculate the gravitational force between two object of mass 1 KG each and their distance between them is 1 metre, तो वो भी हमने करके देखा। Calculate the gravitational force and of object which is placed on the surface of earth, तो हमने वो भी करके देखा। तो हमने आज तीन कंडीशन पढ़ी थी। देखो तीनों कंडीशन को समराइज कर देता हूं मैं। दोनों ऑब्जेक्ट बहुत छोटे छोटे, एक object on the surface of earth और दूसरा ऑब्जेक्ट, एक अर्थ और दूसरा मून, समझ गए, है ना। तो अब जरूरी थोड़ी है ये एक एक केजी के हैं, ये आपकी टेबल और ये आपकी अलमीरा। तो टेबल का मास 10 केजी हो सकता है, अलमीरा का मास कितना भी हो सकता है, उनके बीच का डिस्टेंस, तो वहां पर भी ग्रेविटेशनल फोर्स लग रहा है। ये अर्थ है, ये तो अर्थ है, और दूसरा कोई भी ऑब्जेक्ट, ये कार हो सकती है, आप हो सकते हो, पेड़ हो सकता है, घर हो सकता है, बिल्डिंग हो सकती है, ब्रिज हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। एक अर्थ, एक दूसरा ऑब्जेक्ट। और यहाँ पर ये अर्थ, ये मून, ठीक है, ये सन, ये अर्थ, ठीक है, ये जुपिटर, ये सैटर्न, ये मार्स, ये वीनस, कुछ भी, कोई भी दो ऑब्जेक्ट, मतलब बड़े बड़े, तो ठीक है, तो दोनों वेरी स्मॉल, ये दोनों ऑब्जेक्ट कितने हैं, वेरी स्मॉल हैं। तो एक बड़ा मतलब वन बिग, ठीक है, और वन स्मॉल, ठीक है, और यहाँ पर दोनों बिग हैं, ठीक है। तो दोनों, तीनों तरीके से हमने ग्रेविटेशनल फोर्स कैलकुलेट करके देखा है, ठीक है। रिवाइज this, है ना, एंड सॉल्व द क्वेश्चंस।